तो हेलो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको सेंस्टिविटी और कंट्रोल के रिलेटी जितने भी आपके डाउट से हैं वो सारे क्लियर गरूंगा और आपको आपकी बेस्ट से और कंट्रोल फाइंडट करना सिखा हूंगा और आप सबसे पहले मेरे बेसिक कंट्रोल और अडवांस कंट्रोल देख सकते हो और यह मेरे कंट्रोल से मैं फोर फिंगर जैरो खेलता हूं तो अब आते हैं सेंसी कैसे फाइंड डूट करने हैं तो गाइस मेरे उपिनियर में आपको टीवीपी नोस्कोप जो है वो 65 रखना चाहिए यह 70 के बीच में बैस्ट है तहल का ओमलेट बना दोगा आप बंदोगा और बाकी की कैमरा सेंसी आप सेम टू सेम कॉपी कर सकते हो एक डम बैस्ट है जोनतन बन जाओगे है का जैसे स्प्रेवरे मानने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी लोग बोलेंगे इंबोट लगा है तो अब आते हैं एडियस सेंसी पे तो इसका जो टीवीपी नोस्कोप है वो मेरे उपिनियर में आपको 35 से 40 परसंट तक रखना चाहिए क्योंकि इससे आपका जो हिफ जाएरो सेंसी पे तो मेरे पिनियर में इसका जो टीवी नोस्कोप है वो आपको 265 से 270 के बीच पर रखना चाहिए और इसका लो रखने का रिजन यह है कि जब आप लो रखोगे तो जो टीडियम और क्लासिक में हिफ फायर वगईरा मारते हैं तो उसमें जो जाइरो की शे लोग आपको हैकर बोलना शुरू कर देंगे और आपके हैट्स वगईरा भी अच्छे लगेंगे जिससे आपको इंप्रूब हो जाएगी और गाईस मैं आपको एक्जाम्पल्स भी दिखाता हूं और स्प्रेश वगईरा के लिए आप जो यह जैरो सेंसी है या आप सेंट एकड़ सेंसे है में रख सकते हो एक जम लेजर 混त्रत के लिक्तमे श्प्रेय रागगर अगय टेश कवर फूर एक्जंपल और गाइस आप ये संसी की जो स्प्रेय टेस्टिंग वो चैक पर सकते हो इस स्प्रेय मारने में आपको क्लास्टिक में कोई जित करते होगी एक दम लेजर स्प्रेय जाएंगे और गाइस ये संसी को मास्टर और और ज्यादा रिफाइन करने के लिए मैं आपको डिल बताता हूं त्रोयबल ट्रेनिंग स्टार्ट करने के बाद कैंसल करके ये 200 मिटर वाले टार्गेट पर आना है और ये ड्रिल जो है ये प्रैक्टिस करने है जिन में बस 10-15 मिनिट कर ल अब इस से जादा बॉइसोर में इस नहीं होता है इसलिए मैं जा रहा हूं तेहल कॉमेट बनाने तो फॉक इट